नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत कर रही हूँ आप सभी का ShikshaPravah में। तो बेटा ShikshaPravah में मैंने आप लोगों का जो एडमिशन स्टार्ट हो गया है सीबीएसई बोर्ड में दिल्ली स्टेट में, ठीक है, उसके रिगार्डिंग एक वीडियो अपलोड की है कि फ़र्स्ट साइकिल, सेकंड साइकिल और थर्ड साइकिल के कब से एडमिशन स्टार्ट है, कब आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, ठीक है। और ये वीडियो में आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि आपको किन गाइडलाइंस को फॉलो करना है। जो पेरेंट्स के लिए गाइडलाइंस यहाँ पर एडमिशन के लिए डिपार्टमेंट ने बताई हैं, उन गाइडलाइंस के बारे में हम यहाँ पे एक बार चर्चा करेंगे। किस तरह के डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए और कब से आप लोग रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, कहाँ से करा सकते हैं। तो ShikshaPravah की वीडियो को ज़रूर देखिएगा अगर आप लोग इच्छुक हैं सिक्स से नाइन्थ क्लास में एडमिशन लेने के लिए दिल्ली स्टेट के गवर्नमेंट विद्यालयों में, ठीक है बेटा। और अगर आप ShikshaPravah पर पहली बार आए हैं, अपने चैनल को सब्सक्राइब किए नहीं किया है या जो इससे पहली वीडियो मैंने डाली है उसको आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से आप वीडियो को देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा बेटा, इसी तरह से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ को देखने के लिए। इसके साथ ही साथ वीडियो अगर आपको मेरी यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करना ज़रूर बनता है। तो आप लोगों को जो एडमिशन लेना है, किस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, कब से हो रहे हैं एडमिशन स्टार्ट, तो उसके लिए ऑनलाइन एडमिशन की जो डेट है साइकिल फर्स्ट के लिए वो है तीन अप्रैल तेईस से लेकर के दस अप्रैल तेईस तक। और जो आपका सेकेंड साइकिल का एडमिशन है वो आपके स्टार्ट हो रहे हैं फर्स्ट मई तेईस से लेकर के बीस मई तेईस तक के लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और साइकिल थर्ड के लिए आपकी टाइमिंग है फर्स्ट जुलाई से लेकर के बीस जुलाई तक। तो यानी कि आपके अप्रैल से एडमिशन स्टार्ट होकर के चलेंगे जुलाई तक, लगभग तीन महीने पूरा आप लोगों के एडमिशन यहाँ पर चलेंगे सिक्स्थ से लेकर के। लेकिन आपको डिले नहीं करना है, सेकेंड साइकिल या थर्ड साइकिल का वेट नहीं करना है, आपको फर्स्ट साइकिल में ही एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन कर देना है। इसके बाद जो आपकी लिस्ट डिस्प्ले होगी फर्स्ट साइकिल की, वो लिस्ट डिस्प्ले होगी बीस अप्रैल ट्यूसडे को, जहां पर आपको स्कूल अलॉट कर दिया जाएगा। और उसके बाद आप अपने जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है, जो आपके एडमिशन का प्रोसेस है, वो आप स्टार्ट कर देंगे इक्कीस अप्रैल से लेकर के उनतीस अप्रैल तक, ठीक है बेटा। दस दिन आपको रजिस्ट्रेशन के बाद वेट करना है मैसेज का, आपके पास मैसेज आएगा जिसके अंदर आपको स्कूल अलॉट कर दिया जाएगा और वहाँ पर उस मैसेज के साथ आप स्कूल में जाएंगे अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर के। डॉक्यूमेंट्स में आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, आपके पास आपका आधार होना चाहिए, आपके पास आपकी जो एस एल सी या टी सी होनी चाहिए, प्रीवियस क्लास पास करने की रिज़ल्ट होना चाहिए, और इसके साथ ही साथ अगर आपका बैंक अकाउंट है तो बैंक अकाउंट होना चाहिए, मम्मी और पापा का आधार कार्ड होना चाहिए, अपना आधार कार्ड होना चाहिए, ठीक है बेटा। अब पेरेंट्स को किस किस बात का यहाँ पर ध्यान रखना है या कहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, तो the link for submission for online registration Is available home page of the department website. आपको जाना है W W W dot edudel dot nic dot in पर। यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा गवर्नमेंट स्कूल एडमिशन, और ये लिंक आपको कब मिलेगा? तीन अप्रैल से, क्योंकि रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहे हैं तीन अप्रैल से।
तीन अप्रैल से आपको ये लिंक मिल जाएगा एडुडल की वेबसाइट पर। के बाद जो सेकंड गाइडलाइंस बेटा यहाँ पर आपको दी गई है वो है कि only those parents और children who reside in Delhi are eligible to apply under non parallel admission scheme. यानी कि दिल्ली में एडमिशन लेने के लिए सिर्फ वही बच्चा एलिजिबल है जो दिल्ली में रहता है, जिसके पेरेंट्स दिल्ली में रहते हैं। इसके बाद है the online registration for has been design in simple format में, यानी बहुत ईजी सा आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म है जिसको आपको फिल करना है। उसको आप फ़ोन से भी फिल कर सकते हैं, और अगर आप फ़ोन से फिल ना कर पाएँ तो आप किसी भी नियरेस्ट नेट सेंटर पे जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अब आपके डॉक्यूमेंट्स मैंने एक बार बता दिया है, फिर भी बता देती हूँ कि आपकी जो पर्सनल डिटेल है उसके अंदर बिल्कुल अच्छे से फिल करानी है फॉर्म में, जैसे कि आपका नाम, पापा का नाम, मम्मी का नाम, आपका एड्रेस, आपके कितने भाई बहन हैं वो वो चीज़ें, और लास्ट स्कूल आपका कौन सा था। इसके अलावा आपके पास आपका आधार नंबर होना चाहिए, बैंक अकाउंट नंबर होना चाहिए, आपकी डेट ऑफ बर्थ और पेरेंट्स का मोबाइल नंबर, एक वैलिड मोबाइल नंबर, ठीक है, ये चीज़ें आपके पास होने चाहिए। और इसके अलावा एक ज़रूरी बात कि आपकी एज कितनी होनी चाहिए, तो ये आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है कि सिक्स टू नाइन्थ अगर आप एडमिशन ले रहे हैं तो अगर आप किसी तरह का रिलैक्सेशन नहीं है, आप जनरल कैंडिडेट्स हैं, तो आपकी एज क्राइटेरिया क्या है। तो सिक्स्थ क्लास का बच्चे के लिए है कि वो दस साल की उम्र से कम ना हो और बारह साल से बड़ा ना हो। सेवन्थ क्लास के लिए ग्यारह साल से छोटा ना हो और तेरह साल से बड़ा ना हो। इसी तरह से एट्थ क्लास के लिए बारह साल से छोटा ना हो और चौदह साल से बड़ा ना हो। नाइन्थ क्लास के लिए तेरह साल से छोटा ना हो और पंद्रह साल से बड़ा ना हो। तो ये कुछ एज क्राइटेरिया आप लोगों को जिसका जानकारी होना ज़रूरी था। होप कि वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी, हेल्पफुल रही होगी। तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और क्या जानकारी आपको अपने एडमिशन के रिगार्डिंग चाहिए बताइएगा। इसके साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद गाइज़।